श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री निजानंद स्वामी की जय। श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
कहे हुक्मे महामत मोमिनो, हक इश्क बोले बेशक, इश्क रबद वाहिदत में, हक उलट हुए आशिक।
हक उलट हुए आशिक। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। उनतीसवां प्रकरण अंतिम प्रकरण है। तो इसमें पूर्ण ब्रह्म परमात्मा अपनी ओर से क्या संदेश दे रहे हैं ब्रह्मात्माओं को, उसका उल्लेख है। रूहों मेरी तुम्हारा आशिक, मैं सुख सदा तुम्हें चाहूँ। ये मेरी आत्माओं, ये आशिक है ना, तो मेरी वो आशिक रूहों, ये मेरी अनुरागिणी आत्माओं, तो मैं अब ये तुम्हारा शब्द दूसरे चरण के साथ में जोड़ करके मैं सदैव तुम्हारा सुख चाहता हूँ। सुख, शांति, सुविधा तुम्हारी बहुत अच्छा ही हो, मैं सदैव ये चाहता हूँ। <clears throat> वास्ते तुम्हारे कई विध के इश्क अंग उपजाऊं। अब यह आशिक शब्द है, वैसे तो परमात्मा ही आशिक होती है, किंतु अक्षरातीत धामधनी कभी आशिक बन करके दुनिया में आए, ब्रह्मात्माओं को जागृत किया, दुनिया में आकर के समझाया, तो इसलिए उनको आशिक ऐसे कहा। तो मैं आशिक बन करके तुम्हारे पास आया हूँ और तुम्हें जागृत कर रहा हूँ, तुम्हारा भला चाहता हूँ, ऐसा समझा रहे हैं, इस तरह से समझाना चाहते हैं। वास्ते तुम्हारे कई विध के इश्क अंग उपजाऊं, तुम्हारे लिए अनेक प्रकार के तुम्हारे अंदर तुम्हारे हृदय में कई प्रकार के सुख और प्रेम उत्पन्न करवाता हूँ। मैं आशिक तुम्हारा कहलाया, मैं लिखे इश्क के बोल। मैं तुम्हारा आशिक बन करके यहाँ दुनिया में आया और मैंने तुम्हें पहले भी प्रेम के वचन कहे हैं। ये सारे शास्त्र हैं, जहाँ भी पूर्ण ब्रह्म की बात कही गई है तो वो पूर्ण ब्रह्म के द्वारा ही ये संदेश भेजा गया है, इस तरह से समझना चाहिए।
माशुक कर लिखे तुमको, और तुम्हारी भलाई के लिए लिखा है और तुम्हारे तुम्हारे लिए है, इसलिए तुमको माशुक बना करके तुमको लिखा है। सो भी लिए ना तुम कौल, फिर भी तुमने ये वचन नहीं समझा, हमारे इन बातों को नहीं समझा। अबल बीच और आखर लिखे तीनों ठौर निशान, आरंभ से लेकर के अंतिम पर्यंत, आरंभ मध्य, आदि मध्य और अवसान, इस तरह से ये उसका एक शैली है। लिखे तीनों ठौर निशान, तीनों ठिकाने में निशान संकेत दिए हैं। ए बीता का हम तुम जान ही भेजी तुमको पहचान। ये संपूर्ण वृत्तांत जो तुम्हारी पहचान के लिए भेजी, ये हम और तुम ही तो जानते हैं, और कौन जानता है। दो बेर दुनिया नहीं कर कि न दो बेर डुबाई जुआ जहान। ये कथे परंपरा के अनुसार इस प्रकार समझाया है। दो बार दुनिया को नहीं बना बना दी और दो बार डुबा भी दिया। तो उस जब दुनिया डूबी तो उस समय ब्रह्मात्माओं को बचाया, इस प्रकार से विशेष प्रकार के समूह को बचाया, वो कहना चाह रहे हैं। तो कहते परंपरा में उस प्रकार से समझाया है। तुमको लैलत कदर में दो बेर किन बचाए तूफान, तुमको इस लैलतुल कदर में दो बार तूफान से किसने बचाया, तुमने कभी उस पर विचार किया? फिर तीसरी बेर दुनी कर, फिर तीसरी बार दुनिया बना करके जिनमें ओसी फजर, जिसमें अब प्रभात होगा। का तात्पर्य अब जागनी, जागृत होकर के ज्ञान का प्रभात होगा। सब विध बेसा करके तुम्हें खेल दिखाया और नजर, सब प्रकार से तुम्हें संदेह रहित बना करके तुम्हारी दृष्टि और ही बना दी, ज्ञान की दृष्टि दे करके तुम्हें यह सब अनुभव करवाया। ये कहना चाहते हैं जैसे कते परंपरा में हो या वैदिक परंपरा में हो, सभी में ही ब्रह्मात्माओं के आगमन की बातें तो है। ब्रज और रास की अलग अलग लीलाएं, उसके उसके बाद जागनी लीला की बात, तो ये तीसरी बार दुनिया बनाना तो ये जागनी लीला के लिए बता रहे हैं। तुम जो अरवाह अरश की साथ कजात निस्वत, तुम तो परमधाम की आत्मा हो।
और तुम्हारा संबंध पूर्ण हक जात जो सच्ची आत्माएं हैं उनके साथ ही तुम्हारा संबंध है। ये जो दोस्ती हक हमेशा की बीच खिलवत के बाहिदत, तुम्हारी दोस्ती कहने का मतलब तुम्हारा संबंध संबंध होने से मित्रता होती है, तो ये सदा सर्वदा की है। बीच खिलवत के बाहिदत, तो अद्वैत भूमिका में परमधाम में मूल मिलाव में बैठे हुए तुम एक दूसरे से एक दूसरे को जागृत करने के लिए, एक दूसरे का सहयोग करने के लिए तैयार बैठे थे, तो तुम्हारी उस समय की ये मित्रता है। कोई तरफ न जाने अरश की, तो मुझे जाने क्यों करा। दुनिया में लोग परमधाम की दिशा को भी नहीं जानते, परमधाम किस ओर है, तो मुझे कैसे जानेंगे। नूर जलाल नूर मकान में एक इन्हें मेरे तरफ की खबर। नूर मकान में अक्षरधाम में अक्षर ब्रह्म रहते हैं, उनको ही मेरे दिशा का ज्ञान है, बाकी औरों को पता नहीं है। दूजा तरफ तो जा नहीं कोई और ठौर बका होए, दूसरे तरफ को तो मेरी तरफ कहें कहा तो तुम सोचते होंगे दूसरी तरफ भी कोई होगा, तो दूसरा तो कोई ठिकाना है ही नहीं, इसलिए दूसरा तरफ नहीं होगा, मात्र मेरी तरफ ही होगा, ये कहना चाह रहे हैं। दूजा तरफ तो जा नहीं कोई और ठौर बक्का होए, दूसरा कोई अखंड स्थान होता तो ही तो दूसरा ठिकाना होता। नहीं क्यों जाने तरफ है कि किन तरफ से ठौर ले कोई, तो किस तरफ से और कौन सा ठिकाना लेना चाहिए, कौन सा सत्य है कौन सा मिथ्या है, कुछ भी मालूम नहीं होता है। खेल कई कोट एक पल में देख उड़ावे पैदा कर, ये अक्षर ब्रह्म के लिए कह रहे हैं। ऐसे अनेक प्रकार के खेल है ना, कई कोट कई करोड़ों खेल हैं, एक पल में बनाते हैं, देख एक देखते देखते बनाते हैं, उड़ावे पैदा कर पैदा करके उड़ा भी देते हैं, मिटा भी देते हैं देखते देखते। ऐसी कुदरत नूर जलाल पे, नूर जलाल अक्षर ब्रह्म के पास में ऐसी क्षमता है। नूर मकान ऐसा कादर, तो नूर मकान में रहने वाले अक्षर ब्रह्म है, वो ऐसे समर्थ हैं। ए बातुन जो मेरे अरश का, सो सुधा नूर को भी ना है। इतने समर्थ हैं अक्षर ब्रह्म, उनको भी मेरे घर की पूरी बात तो पता नहीं है।
मेरी गुज अरस जो खिलवत, तुम्हें इन खिलवत के माहे। मेरी धाम के अंदर का अंतरंग लीला के संदर्भ में तो तुम ही जानते हो, क्योंकि तुम इस लीला के अंतर्गत हो। दोस्ती हक हमेशा की, इसलिए परम पूर्ण ब्रह्म के साथ में तुम्हारी दोस्ती हमारे साथ में हमेशा की है। क्यों भुलाई दई मोमिन, उसको तुम कैसे बोल सकते हो? तुम जो रूहें अरस की मेरे अरस के तन, तुम तो परमधाम की आत्मा हो और दिव्य परमधाम में तुम्हारे मूल शरीर तो मेरे सम्मुख है। अंग आदि मेरे नूर से, श्री श्यामा जी मेरे ही नूर की अंग है, मेरे ही अंग स्वरूप है। तुम रूहें अंग आदि नूर, तुम श्यामा जी के अंग स्वरूपा हो, तुम परमात्माएं। तो अरस कया तुम दिल को जो रूहें बाहे दत्ता तन हजूर, इसलिए तुम्हारे हृदय को परमधाम कहा है कि तुम परमधाम की अद्वैत भूमिका के अंतर्गत हो और पूर्ण ब्रह्म के निकट हो। इस प्रकार की बातें पहले बहुत बार आई है, तो उसी बात को ही दोहरा करके और दृढ़ कर रहे हैं, इसलिए जल्दी बता रहे हैं। और भी लिखा मोहम्मद को आसमान से तह तसरा, और अब ये उसमें सदगुरु को दर्शन दे करके कहा, तो उस समय क्या कहा, तो आसमान से तह तसरा, आसमान से लेकर के तह तसरा को पाताल तक, तो ये मतलब पूरा ब्रह्मांड ही ए बहुविध बहरुल हैवान। तो बहरुल हैवान, बहरुल का तात्पर्य समुद्र, तो दरिया, तो मानो पाशविक वृत्ति का ही ये समुद्र है। इसमें लोगों में पाशविक वृत्ति ज़्यादा है। जल सिर लगा कुफर भरा, तो इस समुद्र में जल कितना है, बहुत ज़्यादा है, सिर लगा, सिर तक भरा हुआ कुफर, कुफर भ्रम, भ्रम रूपी जल ही इसमें भरा हुआ है ऊपर तक। अब ये सिर तक कहने का तात्पर्य वैकुंठ पर्यंत इस पूरा भ्रम का माया का ही जल है, मोह जल ही है। कई विध के माहे हैवान, कई जिन देव इंसान, इसमें कई प्रकार के लोग हैं, पशु वृत्ति के हैं, जिन हैं, तो जिन वगैरह ना वो भूत प्रेत जैसे देव हैं, इंसान है। अब ऐसे में बीच मरजिया होए काड़ी सीप मीने मोती मोहम्मद पहचान। ऐसे ये सागर में, सागर के अंदर गोता लगा करके, मरजिया मतलब मरजीवा बोलते हैं, गोताखोर, गोताखोर बन करके तो उसमें से सीप में से फिर मोती को निकाला। किसने?
यहाँ पर देवचंद्र जी महाराज के लिए कह रहे हैं, तो इस देवचंद्र जी महाराज ने तुमको इस तरह से पहचान की है। सो तुम अजू न समझे, तो इतना होने पर भी तुम्हें अभी तक समझ में नहीं आ रही है। मैं कर लिखा मासुक, मैंने इसीलिए उनको मासुक करके लिखा है, और उनको लिखा है तो तुम भी उसी में आ गए। ए सुकन सुन तुम मोमिनो, हाय हाय हुए नहीं टूक टूक, हे ब्रह्मात्माओं, मेरी इन बातों को सुन करके भी अभी तक तुम्हारा हृदय विदीर्ण नहीं हुआ। बसरी मल की हकी लिखी आई मोहम्मद न सूरत। अब पहले के ग्रंथों में ये भी बताया था कि मोहम्मद श्यामा जी ने तीन अलग अलग समय पर दुनिया में आकर के काम किया है, तो उसको कुरान में बसरी मलकी और हकी ऐसा कहा। एक अबल दो आखर सो वास्ते तुम उम्मत, उसमें ये भी कहा है कि एक तो पहले और आखिर के समय पर, कामत के समय पर दो होंगे। तो तुम ब्रह्म आत्माओं के लिए है ये। बंदगी मजाजी और हकीकी, उन्होंने बंदगी की बात कही, उपासना की, तो वो मजाजी झूठी और हकीकी सत्य, ये जो कईयां जुदियाँ दो, ये दोनों अलग अलग प्रकार से समझाइए। झूठी बंदगी इस प्रकार की है और सच्ची बंदगी इस प्रकार की, ये भी समझाए। और उसको कहते हैं एक फर्ज दूजा इश्क, एक तो फर्ज बंदगी हो गई, एक औपचारिकता का निर्वहन कर दिया, दूसरा है प्रेम से। क्यों न देखा बेवरा सोए, उस विवरण को तुमने क्यों नहीं देखा, क्यों नहीं समझा। ये जो फर्ज मजाजी बंदगी बीच नाशुत हक से दूर, तो इस दुनिया में जो औपचारिकता की पूजा अर्चना है तो वो बीच नाशुत हक से दूर, वो परमात्मा से दूर ले जाने वाली है। बस कर दिया, करना था उतना ही समझ ले, तो परमात्मा के लिए, पूर्ण ब्रह्म के लिए वो प्रेम ना हो तो फिर उस पूजा का कोई इतना महत्व नहीं होता है। होए माशुक बंदगी अरस में कही बका हक हजूर। और परमधाम की बंदगी कैसी है, कही बका हक हजूर, तो उनके पूर्ण ब्रह्म के नजीक हजूर में होकर के, निकट में रह करके, मैं तो पूर्ण ब्रह्म के सम्मुख उस भाव से उनके प्रति प्रेम प्रकट होता है, तो वो श्रेष्ठ बंदगी है, ये फर्ज बंदगी नहीं है। दोस्ती कई हक की तिन में समनून पातशाह, परमात्मा के प्रति दोस्ती मित्रता रखने वालों में एक समनून नाम के बादशाह के बात भी कही है, कतई परंपरा में कही होगी।
पातशाह कौन होए बिना मासुक, तो पातशाह वो कौन हो सकता है जो प्रेमी न हो तो। देखो इस्म कुरान खुलासा, इस्म का नाम है, कुरान में इसका खुलासा करके बताया गया है। इस बात को जरा देख तो लो, समझ तो लो। अव्वल दोस्ती हक की लिखी माए फुरमान, तो फुरमान में ये बताया कि सबसे पहले तो परमात्मा के प्रति दोस्ती होनी चाहिए, पीछे दोस्ती बंधन की फिर उनके बंदे, उनके भक्त, उनके प्रेमी, उनके प्रति होनी चाहिए। क्यों करी न पहचाना, उस बात को कैसे तुम पहचान नहीं कर रहे हो। मैं कदीम लिखी मेरी दोस्ती, एक ये न सहुर शुकन, मैंने तो पहले से ही तुम्हें मेरे साथ में दोस्ती रखना मुझ, मुझे भूलना मत, ये पहले से कहा है। एक ये न सहुर शुकन, इन वचनों पर तुमने कभी विचार नहीं किया। तुमको बेशक किए इल्म सो, तुमको ब्रह्म ज्ञान दे करके, तारतम्य ज्ञान दे करके भी संदेह रहित बना दिया। हाय हाय अजो याद न आवे रूहन, हे ब्रह्मात्मा अभी तक तुमको मेरा, मेरी मित्रता का कुछ भी ख्याल नहीं है। दोस्त मेरे मोमिन और माशुक हादी बेशक, ये ब्रह्मात्माएं हैं वो मेरे, मेरे मित्र हैं। और माशुक हादी बेशक, हादी है सतगुरु है, श्यामा जी है, वो मेरी माशुका है। तो नाम लिखे अपना मैं तुम्हारा आशिक, और मैंने अपना नाम तो तुम्हारा मैं आशिक हूँ इस प्रकार से बताया है। मैं लिखा है तुमको जो एक करो मोहे साध, मैंने ये भी तुम्हें लिख कर भेजा है। तुम एक बार मुझे याद करोगे तो, तो दस बार मैं जी जी करूँ, दस बार मैं तुम्हें हाँ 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 बोलो, जी जी कहूँ। कर कर तुम्हें याद, तुम्हें याद करके मैं इतना तुम्हारा ज़्यादा ध्यान देता हूँ। तुम एक बार याद करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि मैं तुम्हारा दस बार याद कर रहा हूँ, तुम्हें ध्यान दे रहा हूँ। और भी लिखा मैं तुमको मैं कर तो तुम्हारी जिक्र, और बात भी मैं तुम्हें और भी लिखी हुई है। मैं तुम्हारे, तुम्हें हमेशा जिक्र करता हूँ, याद करते रहता हूँ। मेरी तुम पीछे करत हो, तुम मेरे मुझे याद करते हो पीछे, बाद में याद करते हो, पहले तो मैं याद करता हूँ फिर तुम मुझे याद करते हो। क्यों करन ना देखी फिक्र, इस पर विचार करके क्यों नहीं देखा अभी तक? देखते तो तुम्हें पता चल जाता। ये जो मैं लिखी बुझ रखियाँ सो है कोई तुम बिन, ये मैंने जो भी बड़ाई लिखी है ब्रह्मात्माओं की, तुम्हारे अतिरिक्त दूसरे कोई हैं क्या?
जित भेजो मासुक अपना जो चीने मेरे सुकन्न, जिन आत्माओं को जगाने के लिए मैं अपनी प्रियतमा श्यामा जी को भेजूं, जो मेरे वचनों को समझ ले, और दूसरा कोई थोड़े हो सकता है, तुम्हारे लिए भेजा है। मैं किन पर भेजूं इशारतें, पड़ी जाए न रमुझे किन, मैं दूसरे किस पर संकेत भेजूं, मतलब मेरे साथ तुम्हारा संबंध है, तुम मेरे आत्माओं हो, ये बात मैं किस पर भेजूंगा, तुम्हें ही तो भेजूंगा ना। पढ़ी जाए न रमोजे कि न, इस प्रकार की बातें दूसरों से तो पढ़ी नहीं जाएगी, कोई समझ भी नहीं पाएगा। तुम जानत हो कोई दूसरा है बिना अरस रूहन, तुम ऐसा समझते हो कि शायद किसी और के लिए कहा होगा, कोई और ही आत्मा होगी परमधाम की, हम तो नहीं हैं, इस प्रकार से समझ रहे हो। ये जो औलाद आदम की सब पूजत है हवा, ये दुनिया में जो भी सृष्टि है उनको आदम की औलाद ऐसा कहा है। उसमें जितने मनुष्य हैं सब माया मोह का ध्यान रख रहे हैं। सो जायर लिखा फुरमान में, क्या तुम पाया न खुलासा, ये बात स्पष्ट लिखी है धर्म ग्रंथों में। क्या तुमने इस पर कोई स्पष्टीकरण नहीं प्राप्त किया, अभी तक इस बात को नहीं समझे। ये जो दुनिया खेल कबूतर तितभी दिए कुलफ दिल पर, ये दुनिया है खेल के कबूतर की भांति है, जादूगर जादुई कबूतर के भांति है। तो उनके दिल में भी कुलफ ताला लगा हुआ है, तितबी दिए कुल, कुलफ दिल पर, वो खेल के कबूतर की भांति है थोड़ी देर के लिए, और उनके दिल में भी ताला लगा हुआ है, इसलिए वो परमात्मा को समझ नहीं पाते। पावे हकीकत कलाम अल्लाह की सो खुले ना लुदन्नी बिगर। अभी ऐसे लोगों के बीच में यदि ब्राह्मी वचन आ भी जाएं तो वो तारतम्य ज्ञान के बिना खुलेंगे नहीं, इसलिए उसका स्पष्टीकरण किसी के, आ, किसी को होगा ही नहीं, कोई समझ ही नहीं पाएगा, इसलिए नहीं समझाए। धर्म ग्रंथों का अर्थ कोई समझ नहीं पाया, उसका कारण ये है। सो, सो तो दिया मैं तुमको, सो खुले ना तुम बिना। वो जो इल्म लुदन्नी तारतम ज्ञान ब्रह्म ज्ञान, ये तो मैंने तुमको दिया है, और तुम्हारे बिना दूसरों से ये रहस्य स्पष्ट भी नहीं होंगे। जो मेरी सुध दियो औरों को तित चले तुम्हारा हुक्म, तो तुम मेरी जानकारी दूसरों को भी दे दो, तो वो लोग तुम्हारा बड़ा उपकार समझेंगे और उनके ऊपर में तुम्हारा ही आदेश चलेगा।
ए सुकनह के अबल कहे अरस में मोहम्मद को। ये बातें पहले बता दिया था परमात्मा ने, जब रसूल को, वो रसूल को इस, उसमें दर्शन हुए थे तो उस समय उनको इस प्रकार की बातें समझा दी थी। तो उस बात को यहाँ पर उल्लेख करके बता रहे हैं। कहते का जाहिर कीजियो बाकी गुज राखियो दिल में। ये पहले ही बताया था, कुछ बातें बता देना मैंने बताई हुई और बाकी गुप्त रखना मैं आकर के स्पष्ट करूँगा। सारा सुकन कराए जाहिर, गुज रखे बका वतन। दुनिया की बातें तो सारी स्पष्ट कर दी और कुछ गूढ़ बातें हैं उनको गुप्त रखी। मुदिया रखिया द्वार मार्फत का वास्ते पहचान अरस रूहन। तो परमधाम की आत्माओं की पहचान के लिए तो पहचान का द्वार है ब्रह्म ज्ञान का, वो तो बंद ही रखा, वो स्पष्ट नहीं हुआ। पट बक्का की ने न खोलिया, कई अवतार हुए तीर्थंकर। तो ये जो अखंड का उसमें पट है, किसी ने खोल करके द्वार समझ लो, किसी ने खोल कर नहीं बताया, कितने अवतार या तीर्थंकर क्यों न हुए हो। हक इल्म बिना कोई ना खोले, कई लाखों हुए पैगंबर। तो ब्रह्म ज्ञान के बिना ये बात खुलने वाली नहीं है, कितने पैगाम देने वाले क्यों न हो। अरस बक्का पट खोलसी आखर बखत मोमन। कयामत के समय में तो आत्मजागृति के समय में ब्रह्मात्माएं इस पट को खोलेंगे। साहेब जमाने की मेहर से दिन करसी बक्का रोशन। तो उस समय के साहेब उनकी कृपा से तो अखंड दिन मतलब वो ब्रह्म ज्ञान का दिन है वो प्रकाशित करके बता देंगे कि अब ब्रह्म ज्ञान दुनिया में आ गया है। राह देखाई तौहीद की मोहम्मद चढ़ उतर। रसूल मोहम्मद ने परमात्मा तक पहुंच करके और फिर आकर के तुम्हें ये समझाया, तो उन्होंने अद्वैत का मार्ग समझाया था। सोए तुम्हारे वास्ते क्यों न देखो सहूर कर, तो ये तुम्हारे लिए है, उस बात को क्यों नहीं समझते हो। और दूसरे तरफ से ये तो मुसलमानों के लिए है, बाकी यहाँ मोहम्मद कहने से तो जो परमात्मा का काम करे, तो ये सदगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज उनको भी तो सारा परमधाम दिखाया, उनको तो स्पष्ट देखा, रसूल मोहम्मद ने तो पर्दे में देखा था।
तो इस बात को हम यहाँ ले सकते हैं कि तुम्हें वो सदगुरु को मैंने सारी बातें समझाए और ये सब तुम्हारे लिए है, उस पर विचार करो। सोए तुम्हारे वास्ते क्यों न देखो सहूर कर, विचार करके क्यों नहीं देखते हो। और जो पैदा जुल्मत से सो तुम जानत हो सब। तो ये दुनिया जो भी पैदा हुई है वो एक प्रकार से शून्य निराकार से पैदा हुई है, वो ऐसा समझते हैं। ये सब तुम समझते हो। ये क्यों छोड़े हवा को, इसलिए ये माया को कैसे छोड़ सकते हैं। जिन्हों असल देखा ए रब, उन्होंने इसी को सत्य समझ लिया है। इल्म लुदन्नी तुम पे जिन पहले पाई खबर, तो ये ब्रह्म ज्ञान तुम्हारे लिए दिया है और तो इसी से तुम्हें पहले परमात्मा की पहचान होती है। जिनको पहले समझ में आ गई ज्ञान प्राप्त होते ही, और न कोई बाहिदत बिना तो इत आवेंगे क्यों कर। दूसरे तो कोई अद्वैत भूमिका के अंतर्गत के कोई है नहीं, इसलिए तुम ब्रह्मात्माओं के लिए ही है और तुम्हारे अतिरिक्त दूसरा कोई परमधाम में पहुंचने वाला भी नहीं है। तुम ही जागृत होने वाले हो, तुम जागृत हो जाओ। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
क्यों कर
तो इत आवेंगे क्यों कर,
इल्म लुदनी तुम पे,
इल्म लुदन्नी तुम पे,
जिन पहले पाई खबर,
जिना पहले पाई खबर,
और ना कोई वाहिदत बिना,
और न कोई वायदत बिना,
तो इत आवेंगे क्यों कर,
तो इतावेंगे क्यों कर,
तो इत आवेंगे क्यों कर।
तो इतावेंगे क्यों कर।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री सदगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की, श्री पांच Navtanpuri धाम की, जगत गुरु आचार्य श्री 108 Krishnamani ji Maharaj की।